हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। और आज क्लास नंबर कितना है? फोर। ठीक है, क्लास नंबर कितना है? फोर। और अभी तक कितना क्वेश्चन हो चुका है आपका? टोटल 120 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है general science का क्वेश्चन, जो आपका Railway का एग्जाम में 2018 से लेकर 2019 का बीच में जितना भी एग्जाम हुआ है वो सारा एग्जाम से ये क्वेश्चन आपका उठाया गया है। ठीक है, चाहे वो जेई का एग्जाम हो, चाहे एलपी, group d और आरपीएफ, और आपका SSC का भी एग्जाम हुआ था और बैंकिंग का एग्जाम हुआ था। 2018 से लेकर 2019 तक जितना भी एग्जाम हुआ है वो सारे एग्जाम के क्वेश्चन यहाँ पे आपको मिलेंगे। तो अभी तक कितना सेट हो चुका है? टोटल सेट नंबर वन टू थ्री हो चुका है आपका, और आज सेट फोर स्टार्ट होगा। ठीक है, और क्लास का टाइमिंग आपका कितना बजे है? दोपहर दो बजे, दोपहर दो बजे सोमवार से लेकर शनिवार तक। तो पेन और पेपर लेकर बैठ जाए और अपने आप को जज करें। ठीक है गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? Which of the following is acidic in nature. निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय है? नेचर में कौन सा अम्लीय है? ऑप्शन क्या दिया गया है? लेमन जूस, नींबू का रस, नारंगी, टमाटर या सभी विकल्पों में से। तो आपको बताया गया था जब एसिड बेस का क्लास दिया गया था वहां पे कि नींबू आपका क्या होता है? एसिड, एसिड होता है। ठीक है, नेचर में। टमाटर भी क्या होता है? ये भी एसिडिक होता है। और क्या दिया है? नारंगी, ऑरेंज। तो ऑरेंज भी क्या है आपका? ये सभी आपका नेचर में कैसा होता है? एसिडिक होता है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑल ऑफ these. ठीक है, और एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है कि नींबू में कौन सा एसिड पाया जाता है, टमाटर में कौन सा एसिड पाया जाता है। ठीक है, तो एसिड बेस का क्लास में एक तरफ आपको बता दिया गया था, सोर्स का नाम बता दिया गया था कि कौन सा एसिड कहाँ से पाया जाता है, और, और एक क्या था, सब्सटेंस था कि कौन सा सब्सटेंस में कौन सा एसिड पाया जाता है। जैसे एप्पल में कौन सा एसिड पाया जाता है, लेमन में कौन सा एसिड पाया जाता है, सिरिका में कौन सा एसिड पाया जाता है। तो ये सारा चीज आपको पहले से बता दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हीलियम की परमाणुकता क्या है? यहाँ पे पूछा गया है एटोमिसिटी, हीलियम की एटोमिसिटी कितनी होती है? मोनोएटॉमिक है या डायएटॉमिक है या पॉलीएटॉमिक या ट्राइएटॉमिक। तो आपको पहले बता दिया गया है कि मोनोएटॉमिक क्या होता है, जिसमें एटम एक होता है। डायएटॉमिक का मतलब क्या होता है, जिसमें एटम दो हो, और पॉलीएटॉमिक का मतलब जिसमें एटम तीन से ज्यादा हो। ठीक है, और ट्राइएटॉमिक तो आप लोग देख ही रहे होंगे कि तीन एटम होना चाहिए। तो हीलियम का परमाणुकता कितना है, तो हीलियम को हम लोग कैसे लिखते हैं, हीलियम को जस्ट ऐसे लिखा जाता है। तो यहाँ पे कितना एटम है, एक एटम है, तो क्या बोलेंगे, मोनोएटॉमिक।
क्या बोलेंगे? मोनोएटॉमिक, ठीक है। इसका परमाणुकता कितना है? एक है। अगर हम लोग बोल रहे परमाणुकता में तो क्या बोलेंगे? केवल एक। अगर पूछा जाए कौन सा एटॉमिक है तो मोनोएटॉमिक है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। हम लोग हीलियम को मॉलिक्यूल्स के रूप में लिखते हैं हीलियम टू, तो ये आपका क्या मॉलिक्यूल्स है, ठीक है। लेकिन सिंबल में कैसे लिखा जाता है? केवल हीलियम लिखा जाता है। और ये क्या होता है? मोनोएटॉमिक होता है। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? निम्नलिखित में से कौन सी एक अनाज नहीं है? सरसों, राई, जौ या मकई। तो कौन सा एक अनाज नहीं है? सरसों आपका क्या है? अनाज नहीं है, जिसे हम लोग मस्टर्ड बोलते हैं। ऑप्शन ए सरसों। सरसों क्या है? एक तरह का अनाज नहीं है। इनमें से कौन सा एक डेयरी उत्पादक नहीं है? खोया, गुड़, मलाई या पनीर। तो हम लोग कैसे इसको पहचानेंगे? तो डेयरी प्रोडक्ट जहां भी है वहां पे हम लोग देखेंगे कि उसमें मिल्क है या नहीं है, ठीक है। डेयरी प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है? उसमें मिल्क है या नहीं। तो खोया में क्या होता है? मिल्क होता है, ठीक है। मलाई में भी क्या है? मिल्क है। और पनीर में भी मिल्क मौजूद होता है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा गुड़। गुड़ में क्या होता है? मिल्क मौजूद नहीं होता है। ये आपका क्या है? डेयरी प्रोडक्ट नहीं है। अगला क्वेश्चन, इनमें से किसकी उपस्थिति के कारण सूर्य और तारे चमकते हैं? गैस, प्लाज्मा, प्रकाश ऊर्जा या बिजली। तो किसके कारण सूर्य और तारा चमकता है? प्लाज्मा के कारण। ऑप्शन बी प्लाज्मा। सूर्य और तारों का चमकना प्लाज्मा के कारण होता है। आयनीकरण ऊर्जा के लिए और अधिक रुझानों के आधार पर किस तत्व में सबसे अधिक आयनीकरण ऊर्जा होता है? तो पिछला क्लास में आपको बताया था कि आयोनाइजेशन पोटेंशियल हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं? आयोनाइजेशन पोटेंशियल। उसको हिंदी में क्या बोलते हैं? आयनीकरण ऊर्जा। इसका मतलब क्या होता है कि किसी भी एटम के लास्ट सेल से अगर हम किसी भी इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालते हैं तो उसमें जितना भी इलेक्ट्रॉन देना पड़ता है वो क्या होता है? आयनीकरण ऊर्जा। तो सबसे ज्यादा इसका किसका होगा? हीलियम, नाइट्रोजन, ब्रोमीन या फ्लोरीन। ऑप्शन क्या दिया है? हीलियम, नाइट्रोजन, ब्रोमीन और क्या दिया गया है? फ्लोरीन दिया है। तो सबसे ज्यादा आपका किसमें होगा आयनीकरण ऊर्जा? हीलियम होगा। वो कैसे होगा? हीलियम का अगर हम लोग इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे इसमें तो कितना इलेक्ट्रॉन होता है? दो इलेक्ट्रॉन होता है। तो पहला कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो पहला कक्ष क्या हुआ? इसका फुल फिल हो गया, मतलब कि ये पूरा ऐड हो गया इसमें। अब ये इलेक्ट्रॉन नहीं ले सकता है और नहीं दे सकता है, तो क्या होगा? इसमें हम लोग को एनर्जी देना पड़ेगा इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, तो बहुत ज्यादा एनर्जी लगता है, ठीक है। तो हीलियम आपका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन क्या दिया है? Option A helium.
आप लोग एक ट्रिक याद कर ले, जितना भी इनर्ट गैस होता है, इनर्ट गैस, जितना भी आपका इनर्ट गैस है, जैसे ग्रुप नंबर कितना हुआ, 18 हुआ, जिसको हम लोग जीरो ग्रुप बोलते हैं, तो इनर्ट गैस का जितना भी एलिमेंट है उसका आयोनाइजेशन पोटेंशियल कितना होता है, सबसे ज्यादा होता है, ठीक है, आयनीकरण ऊर्जा। आपको ऑप्शन में यहाँ पे इनर्ट गैस केवल हीलियम नजर आ रहा है, तो हम लोग किसमें टिक करेंगे, हीलियम में टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रदरफोर्ड परमाणु मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन कौन से पथ के नाभिक के चारों तरफ घूमता है? इलिप्टिकल, रेखीय, परिपत्र या रेडियल। कैसा पथ होता है, इलिप्टिकल होता है या सर्कुलर होता है? तो रदरफोर्ड मॉडल के अनुसार क्या होता है, पथ सर्कुलर होता है, सर्कुलर, ठीक है, सर्कुलर पथ होता है। और इलिप्टिकल कैसा होता है, अंडाकार होता है, ये अंडाकार। तो रदरफोर्ड के अनुसार क्या था, पथ कैसा था आपका जिसमें इलेक्ट्रॉन मूव करता है, वो स्फेरिकल था। ऑप्शन क्या दिया गया है, सी। ये आपका क्या है, इलिप्टिकल, इसको हम लोग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद है? यहाँ पे पूछा गया है कौन सा पॉलीएटॉमिक है। वही क्वेश्चन है जैसा पहले मोनोएटॉमिक का तरह था, तो यहाँ पे ऑप्शन क्या दिया गया है, क्लोरीन, सल्फर, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन। तो हाइड्रोजन को हम लोग कैसे लिखते हैं, एच के रूप में लिखते हैं, नाइट्रोजन को भी ऐसे लिखते हैं और क्लोरीन को भी ऐसे लिखते हैं। सल्फर क्या होता है, पॉलीएटॉमिक होता है। सल्फर को भी हम लोग ऐसे लिखते हैं, लेकिन क्या है, सल्फर पॉलीएटॉमिक होता है। इसका रीजन क्या है, सल्फर का एक मॉलिक्यूल होता है जिसको हम लोग एस फोर भी बोलते हैं और एस एट भी बोलते हैं। तो आपका क्या होगा, पॉलीएटॉमिक सल्फर हो जाएगा, ठीक है, बी सल्फर, सल्फर। अगर आपका ऑप्शन में फास्फोरस हो, मतलब पी, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, पंद्रह होता है। अगर आपका ऑप्शन में फास्फोरस हो तो ये भी क्या होगा, पॉलीएटॉमिक होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में फास्फोरस नहीं दिया गया है, केवल सल्फर दिया गया है, तो हम लोग किसको टिक करेंगे, सल्फर को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में मदद करने के लिए हरी पत्तियों में कौन सा पदार्थ मौजूद होता है? बहुत इजी क्वेश्चन है, केवल क्वेश्चन में क्या किया गया है, घुमा दिया गया है। जनरली क्या होता है, पत्तियों का रंग हरा कैसे होता है, क्लोरोफिल के कारण। तो बस वही क्वेश्चन है, क्या होगा, क्लोरोफिल, ऑप्शन डी। क्लोरोफॉर्म नहीं टिक आउट करेंगे, ठीक है, दोनों में बहुत अंतर है। क्लोरोफिल इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी। पहले देख लेंगे क्या दिया है, क्लोरोफिल है या क्लोरोफॉर्म है, दोनों अलग अलग है। और क्लोरोफॉर्म का सूत्र भी आपको बताया गया था क्या होता है। इनमें से कौन दिल की समस्या का निदान करने में मदद करता है, बीसीजी, ईईजी और क्या दिया है, ईसीजी, और लास्ट में क्या है, ईसीटी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ईसीजी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है, ईसीजी इसका उपयोग किया जाता है। इसका फुल फॉर्म क्या है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम।
एग्जाम में आपका कभी कभी पूछ देता है इसका फुल फॉर्म। आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? मतलब यहाँ पे गलत पहचानना है हम लोग को। ऑप्शन क्या दिया? पहला ऑप्शन आवर्त सारणी में सात अवधियां होती है, ये सही है। ऑप्शन बी क्या दिया है? अवधि एक में केवल एक तत्व होता है, जो कि बिल्कुल गलत है। ऑप्शन बी हमारा क्या है? गलत है। तो आगे हम लोग को नहीं देखना है, जब हमारा आंसर पहले मिल गया है तो आगे नहीं देखना। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन बी। एक पीरियड में एक तत्व नहीं होता है, ठीक है, सब में अलग अलग तत्व होता है। इनमें से क्वेश्चन क्या पूछा है? Has the maximum attraction force between the molecules. रिक्त स्थान हम लोग को दिया गया है, बताना है कि इनमें सबसे ज्यादा आकर्षण बल किसमें होता है, ठोस, तरल या तरल गैस या गैस में। तो ऑप्शन के अनुसार चेक करना है, ठीक है। ऑप्शन ए हमारा सॉलिड होगा। जनरली क्या होता है, ठोस में सबसे ज्यादा आकर्षण बल होता है मॉलिक्यूल्स के बीच में। मॉलिक्यूल्स के बीच में सबसे ज्यादा आकर्षण बल किसमें होता है? सॉलिड में होता है। अगर सॉलिड ना दिया है हो तो किसमें करेंगे हम लोग? लिक्विड करेंगे। तो जनरली बताया गया है सबसे ज्यादा सॉलिड होता है, उसके बाद क्या होता है? लिक्विड होता है, उसके बाद क्या होता है? गैस होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मॉलिक्यूल्स का डिस्टेंस सॉलिड में सबसे कम होता है। और आपको बताया गया है कि जो फोर्स होता है, कोई भी फोर्स हो, फोर्स आपका क्या होता है, इस विलोमानुपाती होता है डिस्टेंस की। अब यहाँ पे आर स्क्वायर भी हो सकता है, आर क्यूब भी हो सकता है, ये आपको मैटर नहीं करता, ठीक है। यहाँ पे केवल डिस्टेंस आप लोग लिख ले। फोर्स क्या होता है? डिस्टेंस क्या विलोमानुपाती होता है। अगर डिस्टेंस बढ़ाएंगे तो फोर्स क्या होगा? घट जाएगा। गैस में क्या होता है, मॉलिक्यूल्स बहुत दूर दूर होता है तो फोर्स वहां पे कम लगता है, और सॉलिड में बहुत पास पास होते हैं तो डिस्टेंस कम होता है, मतलब फोर्स ज्यादा लगेगा। निम्नलिखित में से कौन ध्वनि की जोर या कोमलता को निर्धारित करता है? हार्डनेस और सॉफ्टनेस को कौन निर्धारित करता है? तो एम्पलीट्यूड, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? आयाम, ऑप्शन डी आयाम, एम्पलीट्यूड। ये कोमल हार्डनेस और सॉफ्टनेस को निर्धारित करता है। कैसे हम लोग देखेंगे, एक ग्राफ के अनुसार देख सकते हैं। जैसे मान लिया जाए ये ग्राफ आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा, ये ग्राफ, तो ये जो हाइट उठता है और ये नीचे गिरता है, ये क्या होता है? एम्पलीट्यूड होता है। क्या होता है? एम्पलीट्यूड होता है। इसी को हम लोग एम्पलीट्यूड बोलते हैं, कितना ऊपर गया और कितना नीचे आया, ठीक है। एक होता है क्रेस्ट, एक होता है थॉट, ये आपको याद करना है। एग्जाम में पूछा जाता है कि ऊपर वाले भाग को क्या कहा जाता है और नीचे वाले भाग को क्या कहा जाता है। एक होता है क्रेस्ट और एक होता है थॉट, ठीक है। एग्जाम में ये पूछा जाता है। किस ग्रह को सुबह का तारा या शाम का तारा कहा जाता है? बृहस्पति, मंगल, शुक्र या बुध। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? वेनस। शुक्र को सुबह का तारा और शाम का तारा कहा जाता है, ठीक है, ऑप्शन सी वेनस।
शुक्र। जूते के स्क्रू, बॉल बेयरिंग और तलवे में घर्षण का क्या कारण है? तो फ्रिक्शन, इसका कारण क्या होता है? फ्रिक्शन। तो फ्रिक्शन कैसे जनरेट होता है? फ्रिक्शन, घर्षण इन सामग्रियों को पहनना और उन्हें नुकसान पहुंचाता है। फ्रिक्शन होना बहुत जरूरी है, ठीक है, किसी भी चीज में, चाहे वो जूता हो चाहे स्क्रू हो, उसमें फ्रिक्शन होना बहुत जरूरी है। अगर स्मूथ होगा तो क्या होगा, वो काम नहीं आएगा। तो फ्रिक्शन होना बहुत जरूरी है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। Friction wears out this material and damage them. Friction के कारण क्या होता है, वो सरफेस से टकरा कर क्या हो जाता है, फ्रिक्शन। जैसे मान लिया जाए एक शूज है, उसमें बहुत फ्रिक्शन है, वो धीरे धीरे क्या होगा, फ्रिक्शन जमीन से टकरा कर फ्रिक्शन खत्म हो जाएगा, ठीक है, स्मूथलेस हो जाएगा। ऑप्शन सी। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत का दूसरा नाम क्या है? क्या बोलेंगे इसको? Non renewable source of energy. इसे क्या कहा जाता है? ऊर्जा का दूसरा नाम non renewable source of energy, option B, non renewable source of energy. एक एनर्जी होता है जो क्या होता है, जिसको हम लोग क्रिएट करते हैं, ठीक है, मतलब एक रूप से दूसरे रूप में क्रिएट कर सकते हैं। ऐसा तो एनर्जी का डिफिनेशन क्या है, ना ही क्रिएट कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो अब एनर्जी में भी दो तरह का होता है, एक रिन्यूएबल होता है और एक नॉन रिन्यूएबल होता है, ठीक है। त्वरित चूने का रासायनिक नाम क्या है? क्विक लाइम का रासायनिक नाम क्या है और उसका फॉर्मूला क्या होता है, रासायनिक सूत्र? तो आप लोगों को बताया गया था कैल्शियम ऑक्साइड CaO, इसको क्या बोलते हैं? क्विक लाइम, क्विक लाइम कहा जाता है, ठीक है। और इसका रासायनिक नाम क्या है? Calcium oxide, calcium oxide. Option D आपका करेक्ट आंसर होगा। एंटीबायोटिक्स क्या है? एंटीबायोटिक्स क्या है? ये क्वेश्चन आपका Railway का जेई एग्जाम में आया हुआ था और जब हजार क्वेश्चन का सेट चला था तो वहां पे आपको बताया गया था drugs prepared from molds and molds like organism, option C, drugs prepared from molds and like organism, molds like organism, उसके जैसा, ठीक है। यहां से एंटीबायोटिक्स निकाला जाता है, ऑप्शन सी।
काली खांसी को क्या कहा जाता है? पर्टुसिस, कंठमाला या वरोला या रुबेला। ऑप्शन क्या दिया है? पर्टुसिस, कंठमाला, रुबेला और वरेला। तो क्या होगा? पर्टुसिस, ऑप्शन ए पर्टुसिस आपका करेक्ट आंसर होगा, पर्टुसिस। इसमें आपको ये पूछा जाता है कि काली खांसी कितने दिन का होता है, जब इसे खांसी को काली खांसी कहा जाता है कितने सौ दिन का ये होता है, ठीक है, हंड्रेड डेज, तब इसे काली खांसी का नाम दिया जाता है, पर्टुसिस। ये डेज भी आपका कभी कभी एग्जाम में पूछ देता है। स्विच चालू होने पर बल्ब कैसे चमकता है? तो बल्ब में क्या होता है आपका, एक टंगस्टन का फिलामेंट होता है जो गर्म हो जाता है और हीट प्रोड्यूस करता है, तब जाके क्या होता है, जलता है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, फिलामेंट करंट की वजह से गर्म हो जाता है और रोशनी प्रदान करता है, ऑप्शन सी फिलामेंट गर्म होने पर रोशनी प्रदान करता है। और क्वेश्चन आपका क्या पूछा जाता है इसमें कि फिलामेंट किनसे बना होता है? फिलामेंट किनसे बना होता है? तो टंगस्टन से। और टंगस्टन का सिंबल क्या होता है? डब्लू, ठीक है। ये सब चीज आपको याद करके रखना है, एग्जाम में ये सब पूछा जाता है। घरेलू तारों के प्रयोजनों के लिए सर्किट कैसे जोड़ा जाता है? पैरेलल, स्टेट और क्या दिया गया है, सीरीज या सीरियल। तो कैसा होता है घरेलू में? समानांतर, ऑप्शन ए पैरेलल, पैरेलल में जोड़ा जाता है। और ऐसा क्यों जोड़ा जाता है? क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज क्या होता है, समान होता है, ठीक है, वोल्टेज सेम होता है और करंट अलग अलग होता है। यही रीजन है कि घरेलू घरेलू तारों को पैरेलल में जोड़ा जाता है। इसको आप लोग नोट कर ले। परमाणु ऊर्जा संयंत्र में मॉडरेटर के रूप में कौन सी सामग्री का उपयोग किया जाता है जो न्यूट्रॉन को धीमा कर देता है और उन्हें विखंडन का कारण बनता है? तो ग्रेफाइट का यूज किया जाता है। किसका? ग्रेफाइट, ऑप्शन बी, ग्रेफाइट का यूज किया जाता है। और ग्रेफाइट किसका समरूप है? कार्बन का, ठीक है। और ये एक ऐसा है जो विद्युत का क्या होता है, सुचालक होता है, विद्युत का सुचालक होता है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ये कार्बन का रूप है लेकिन विद्युत का सुचालक होता है। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या है? ऑप्शन क्या दिया गया है? C A O H two I, C A O C L two और क्या दिया है, C A C L two, C C L four. तो क्या होगा इसका correct answer? Bleaching powder. Bleaching powder का सूत्र क्या होता है? C A O C L two. इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं? C A O O C L ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। दोनों क्या है आपका, एक ही चीज है, ठीक है। ऐसे एग्जाम में लिखा जाता है, कोई एक दे दी रहेगा आपको और पहचानना होगा कि क्या होगा। तो क्या होता है, C A O C L two, ये आप लोग नोट कर ले। ऑप्शन क्या दिया गया है? बी।
C A O C L two. पृथ्वी की पपड़ी में दूसरा सबसे बड़ा तत्व, यहाँ पे क्या पूछा है, पहला नहीं पूछा है, दूसरा पूछा है, तो दूसरा सबसे बड़ा तत्व मेटल नॉन मेटल नहीं पूछा गया, एलिमेंट पूछा गया, ठीक है। ये क्वेश्चन में आप लोगों को ध्यान रखना है, एलिमेंट पूछा गया है, तत्व, ना ही मेटल ना ही नॉन मेटल पूछा गया है। तो दूसरा सबसे बड़ा क्या होगा, सिलिकॉन, ठीक है, सिलिकॉन। ऑप्शन क्या दिया है, बी। एक मृत मानव शरीर के विच्छेदन और अध्ययन को क्या कहा जाता है, विश्लेषण, कॉसो, मेडिको और ऑप्टोलो, क्या दिया है, ऑटोलेप्सी या शव परीक्षा। तो नाम से ही पहचान में आता है शव परीक्षा, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा, शव परीक्षा। शव का मतलब क्या होता है, लाश, ठीक है, मरा हुआ व्यक्ति। मच्छरों के जैविक नियंत्रण के लिए निम्नलिखित से किसका उपयोग किया जाता है, तेल, गंबूसिया, महलम या डीडीटी। तो गंबूसिया का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन बी, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन है और एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु तत्वों की आवर्त सारणी में सबसे हल्की है? तो पीरियोडिक टेबल में सारा कॉन्सेप्ट बता दिया गया है। पीरियोडिक टेबल में सबसे हल्का धातु कौन है, सबसे पहला एलिमेंट कौन है, ये सारा कुछ आपको कवर करा दिया गया है, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख सकते हैं कहां पर मिलेगा, जीएस का प्लेलिस्ट, CUCCESS KEY98 के जीएस के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। पीरियोडिक टेबल का थ्योरी का वाला क्लास है, डेढ़ घंटा का क्लास है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। ये क्लास अगर आप देख लेंगे तो आपका कम से कम पीरियोडिक टेबल का छह से सात क्वेश्चन एग्जाम में आता है, हर एग्जाम में वो सारा क्वेश्चन कवर हो जाएगा। तो क्या होगा, लिथियम, ऑप्शन बी लिथियम, ठीक है। सबसे हल्का धातु कौन है, लिथियम है। अगर सबसे हल्का एलिमेंट पूछा जाता तो क्या होता है, हाइड्रोजन होता है। यहाँ पे धातु पूछा गया है तो क्या होगा, लिथियम होगा। ध्यान रखना है कि एलिमेंट पूछा गया है या मेटल पूछा गया है, यहाँ पे मेटल पूछा गया है, ठीक है। और यहाँ पे आपको हाइड्रोजन दिया नहीं गया है, यहाँ पे हाइड्रोजन अगर दिया होता तो उसके अनुसार हम लोग आंसर देते हैं। भोजन में किसकी उपस्थिति का परीक्षण करने के लिए आयोडीन का उपयोग किया जाता है? तो स्टार्च को पहचानने के लिए आयोडीन का उपयोग किया जाता है, ठीक है, स्टार्च, स्टार्च ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सी धातु तत्वों की आवर्त सारणी में सबसे हल्की, ये तो आपका हो गया।
जब तांबा सल्फेट समाधान लोहे की धातु के साथ प्रतिक्रिया करता है तो तांबा धातु का निर्माण होता है। तो ये कौन सा प्रतिक्रिया आपको बताना है। तो पहले क्वेश्चन को समझना बहुत जरूरी है, क्या पूछा गया है। तांबा सल्फेट का मतलब क्या होता है, कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट ले लिए। अब उसके बाद क्या करना है, लोहे की धातु के साथ प्रतिक्रिया करता है, मतलब मेटल फेरिक के साथ क्या होता है, रिएक्शन करता है। तो क्या बनाता है, तांबा धातु का निर्माण होता है, मतलब तांबा धातु का निर्माण होता है। यहां से तांबा क्या होता है, निकल जाता है। तो फेरिक सल्फेट बनता है और क्या बनता है, तांबा आपका निकल जाता है। तो एक निकला और एक ऐड हुआ, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिंगल डिस्प्लेसमेंट। इसको बोलते हैं single displacement, option D single displacement, ठीक है, सिंगल डिस्प्लेसमेंट। यहां से केवल कॉपर निकला है इसलिए सिंगल, और डिस्प्लेसमेंट का मतलब यहां से निकल गया, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किसका उपयोग पादप पेय में किया जाता है? ब्यूटेनॉल, इथेनॉल, प्रोपेनॉल और मिथेनॉल। तो इसमें से किसका उपयोग किया जाता है? इथेनॉल का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन बी इथेनॉल। और इथेनॉल का रासायनिक सूत्र क्या होता है आप लोग कमेंट करके बताएं। ध्वनि तरंग के परावर्तन द्वारा उत्पन्न ध्वनि की पुनरावृत्ति क्या कहलाती है? तो ये क्वेश्चन आपको साउंड में भी बताया गया है, क्या होता है उसको इको बोलते हैं, इको। जब ध्वनि आपका परावर्तित आपतित होने के बाद परावर्तित होती है, रिफ्लेक्ट होती है, तो उसको क्या बोलते हैं, इको बोलते हैं, ऑप्शन बी इको। यदि कोई वस्तु हिलने लगती है और यदि बिल्कुल भी घर्षण ना हो तो क्या होगा? मतलब ये क्वेश्चन पूछा गया है, यदि कोई वस्तु मान लिया जाए मोशन में है, क्या है, मोशन में है, कोई वस्तु मोशन में है और उसमें एक भी फ्रिक्शन नहीं है, फ्रिक्शन इसमें ना है, ना के बराबर है, ठीक है, मतलब जीरो के बराबर है। तो न्यूटन फर्स्ट लॉ क्या बोलता है, यदि कोई वस्तु एक सरल रेखा में एक समान वेलोसिटी से मूव करती है तो वो क्या होगा, हमेशा मूव करता रहेगा, उसको क्या बोलते हैं, इनर्शिया, जड़त्व बोलते हैं। तो कौन सा जड़त्व होगा, गतिशील जड़त्व, ठीक है। तो कब तक वो गति करता रहेगा, जब तक उसमें हम लोग बाहरी फोर्स ना लगाएंगे। तो मतलब बाहरी फोर्स का मतलब क्या होता है, फ्रिक्शन लगाना अपोजिट डायरेक्शन में। तो ये ना, नहीं लगाया गया, इसका मतलब कि बॉडी क्या है, हमेशा मूव करता ही रहेगा, ठीक है, ये कभी नहीं रुकेगा। तो ऑप्शन क्या दिया गया है, option A the object can never stop, वस्तु कभी भी नहीं रुकेगी, option A the body can never stop. ये न्यूटन्स लॉ का फर्स्ट लॉ है, ठीक है, इसके ऊपर क्वेश्चन आपका दे दिया गया है। कौन सा हार्मोन मानव रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है? एस्ट्रोजन, इंसुलिन, पैराथर्मोन और क्या है, टेस्टोस्टेरोन। क्या होगा, इंसुलिन करता है, ऑप्शन बी इंसुलिन।
अपने पर्यावरण के साथ जानवरों के संबंध में अध्ययन को क्या कहा जाता है? एथोलॉजी, और क्या दिया गया है? एंटोमोलॉजी, जलवायु विज्ञान या पारिस्थितिकी। तो क्या होगा? इकोलॉजी, पारिस्थितिकी, ऑप्शन डी इकोलॉजी कहा जाता है। इकोलॉजी, इकोलॉजी पारिस्थितिकी। इसमें से आपका एक क्वेश्चन और बन गया है कि सेल के अध्ययन को क्या कहा जाता है। यहाँ पे क्या पूछा गया है? एनवायरनमेंट के अध्ययन को का, क्या कहा जाता है? तो इकोलॉजी। अगर सेल का पूछा जाए तो क्या बोलेंगे? साइटोलॉजी। ठीक है, ये सब भी आपका एग्जाम में बहुत बार पूछ दिया गया है, साइटोलॉजी। ये सेल के लिए है और ये इको मतलब एनवायरनमेंट के लिए है। किसी तत्व की परमाणु संख्या नाभिक में किस संख्या के बराबर होती है? इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, तीसरा क्या दिया? इलेक्ट्रॉन्स, और चौथा है प्रोटॉन्स। तो बहुत लोगों का मानना है कि ये इलेक्ट्रॉन्स के बराबर भी होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों? इसका करेक्ट आंसर बी डी होगा, प्रोटॉन। कैसे होगा मैं बताता हूं अभी। प्रोटॉन, प्रोटॉन क्या होता है? न्यूक्लियस के अंदर होता है, ठीक है, यहाँ पे होता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। तो प्रोटॉन कैसा होगा इसका आंसर? बाहर में आपका क्या होता है? इलेक्ट्रॉन होता है। तो इलेक्ट्रॉन का काम क्या है? ये आपका ऐड भी हो सकता है और बाहर भी निकल सकता है कक्ष से, ये आपका इंडिपेंडेंट है, ठीक है। लेकिन जो प्रोटॉन है ये हमेशा फिक्स होगा। एक एटम का या एलिमेंट का प्रोटॉन क्या होता है? हमेशा फिक्स होता है। अगर मान लिया जाए हम लोग एक आयन लेते हैं, जैसे सोडियम माइनस ले लिए, ठीक है, अब इसमें बोलेंगे कि इसका एटॉमिक नंबर क्या है, इसमें इलेक्ट्रॉन जितना है उसके बराबर है, तो नहीं होगा। इसका एटॉमिक नंबर कितना है? ग्यारह, और इसमें इलेक्ट्रॉन कितना है? बारह। ऐसा कभी हो सकता है? नहीं हो सकता है। लेकिन इसमें जितना प्रोटॉन है वो क्या एटॉमिक नंबर के बराबर है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? डी। इलेक्ट्रॉन कब तक होता है? जब तक वो उदासीन अवस्था में हो, उसके बाद क्या होगा? इलेक्ट्रॉन सेटिस्फाई नहीं होगा। निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिक्रिया आमतौर पर वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण में निकल उत्प्रेरक का उपयोग करता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? एडिशनल रिएक्शन। क्या बोलते हैं? एडिशनल। निकल का उपयोग किया जाता है, मतलब ऐड किया जाता है, option C, additional reaction. Additional reaction, जोड़ प्रतिक्रिया। प्रतिक्रिया भी आपका क्या होता है? दो तीन तरह का होता है। एक होता है एडिशनल, एक होता है सब्स्टिट्यूशन, और क्या होता है? सब्सट्रैक्शन, जिसे हम लोग रिप्लेसमेंट बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा घटक पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है? वाटर, नाइट्रोजन, क्लोरोफिल या यूरिया। तो हरा रंग कौन प्रदान करता है? Chlorophyll, option C.
लेंथेनाइड्स और एक्टेनाइड्स को क्या कहा जाता है? तो लेंथेनाइड और एक्टेनाइड्स कहां पर होता है? एफ ब्लॉक में होता है, ये आपको बताया गया था। लेंथेनाइड और एक्टेनाइड, लेंथेनाइड्स एंड एक्टेनाइड्स ये कहां होता है? एफ ब्लॉक में होता है। और एफ ब्लॉक को क्या कहा जाता है? Inner transition element, inner transition element, ठीक है। हिंदी में बोले तो आंतरिक संक्रमण तत्व, आंतरिक संक्रमण तत्व। ये भी क्या है आपका डी ब्लॉक का ही पार्ट है, लेकिन इसे एफ ब्लॉक में एडजस्ट किया गया है, तो इसलिए इसको इनर ट्रांजिशन एलिमेंट कहा जाता है। Option A, option A inner transition element. और एफ ब्लॉक में टोटल कितने एलिमेंट होते हैं? 28। कुल कितने होते हैं? 28 होते हैं। जब तीन चौथाई चंद्रमा दिखाई देता है तो उसे क्या कहा जाता है? आधा चांद, गिब्स चंद्रमा, और क्या दिया गया है? वर्धमान चांद, और आखिर में है पूर्णिमा। तो क्या होगा? गिब्स मून, ऑप्शन बी, ठीक है। क्या बोलेंगे? गिब्स मून, गिब्स मून कहा जाता है। कितना दिया था? तीन चौथाई, ठीक है, थ्री बाई फोर, तीन चौथाई जब दिखाई दे तो क्या बोलेंगे? गिब्स मून बोलेंगे। और, और एक महीना में दिन दो बार दिखाई दे आधा चांद तो क्या बोलेंगे उसको? आप लोग कमेंट करके बताइए, बता दिया गया है। और आज का लास्ट क्वेश्चन, ध्वनि तरंग का आयाम किस पर निर्भर करता है? एम्पलीट्यूड किस पर निर्भर करता है? तो एम्पलीट्यूड ऑप्शन क्या दिया गया है? वस्तु की सामग्री मतलब मटेरियल पर डिपेंड करता है, टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, या क्वालिटी पर डिपेंड करता है, या फोर्स पर डिपेंड करता है जो उस पर लगाया गया है। तो जैसे मान लिया जाए एक स्प्रिंग है, ठीक है, स्प्रिंग हो या ट्यूनल फोर्क, जैसे हम लोग ट्यूनल फोर्क का नाम सुने हैं, इसमें हम लोग क्या करते हैं, फोर्स लगाते हैं तो ये क्या होता है, वाइब्रेट होता है। तो ये सब चीज हम लोग देखे हैं, तो जितना ज्यादा फोर्स लगाएंगे उतना ज्यादा क्या होगा, ये वाइब्रेट होगा, उतना ज्यादा वाइब्रेट होगा उतना ज्यादा एम्पलीट्यूड क्या होगा, क्रिएट करेगा, ठीक है। तो हमारा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, D, option D, force. Force जितना ज्यादा लगाएंगे उतना ज्यादा क्या होगा, एम्पलीट्यूड उत्पन्न होगा। ए का मतलब क्या होता है, एम्पलीट्यूड। धन्यवाद।